नमस्कार दोस्तों, welcome to dseducation। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल dseducation में। मैं हूं दिनेश साहू और दोस्तों हम अध्ययन कर रहे हैं मध्य प्रदेश के सामान्य अध्ययन का। तो दोस्तों मध्य प्रदेश के सामान्य अध्ययन की इस सीरीज़ में आज से हम एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं। ठीक है, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं। ठीक है, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, ये टॉपिक आज से हम स्टार्ट करेंगे। इसके अंतर्गत पहला, पहली जो नदी घाटी परियोजना देखेंगे हम, नर्मदा नदी घाटी परियोजना। ठीक है, तो इसके बारे में आज हम अध्ययन करेंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं, रिसेंट में अभी मैंने इंडियन geography के अंतर्गत जो हमारी भारत की जितनी भी नदी घाटी परियोजनाएं या फिर डैम है या फिर महत्वपूर्ण बांध हैं, ठीक है, तो वो, वो सारे लेक्चर मैंने कवर किए हैं। तो आप मेरी चैनल की playlist में जाकर, ठीक है, इंडियन geography की playlist में जाकर वो लेक्चर देख सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोग परियोजनाएं होती क्या है। ठीक है, इन्हें बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं आखिर बोला क्या क्यों जाता है, है ना। <clears throat> तो थोड़ा पहले मैं समझा देता हूँ ये होती क्या है, है ना। <clears throat> तो देखिए दोस्तों, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, जैसे आप नाम से समझ रहे हैं, बहुधन उद्देश्य। ठीक है, बहुउद्देशीय बहुधन उद्देश्य मिलकर बना है। ठीक है, इसका मतलब होता है, ठीक है, अनेक उद्देश्यों की पूर्ति होती है इससे। ठीक है, जैसे मान लीजिए ये एक नदी है, ठीक है, ये एक नदी है, ठीक है, इसमें यदि हमने कोई एक डैम बनाया, ठीक है, मान लीजिए इसमें हमने एक इसकी इस नदी पे एक कोई डैम बना दिया, ये ठीक है, हमने डैम बना दिया। तो जब ये दोस्तों हम डैम बनाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर एक जलाशय का निर्माण हो जाएगा। ठीक है, जलाशय बोलते हैं, वाटर रिजर्वियर बोलते हैं, या फिर झील बोलते हैं, कृत्रिम झील बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एक वाटर स्टोर हो जाएगा हमारा। ठीक है, तो इस प्रकार इससे हम बहुउद्देश्य की पूर्ति कर सकते हैं, इसलिए इन्हें हम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना बोलते हैं। और नदी घाटी से मतलब क्या है, नदी का मतलब नदी है, लेकिन घाटी का मतलब क्या होता है, कोई नदी जो होती है, ठीक है, जैसे मान लीजिए ये नदी है, ठीक है, तो इसके आसपास का जो सैकड़ों किलोमीटर का क्षेत्र होता है, ठीक है, उसे नदी घाटी बोलते हैं। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना क्या होती है। ठीक है, अब इससे बहुउद्देशीय की पूर्ति कैसे हो रही है। ठीक है, देखिए मान लीजिए <clears throat> ये एक डैम है, यहाँ पर एक बहुत बड़ा जलाशय बन गया पीछे, ठीक है, हमारा वाटर स्टोर हो गया, ठीक है, इस प्रकार से। अब यहाँ से दोस्तों हम नहर निकाल सकते हैं, ठीक है, इस प्रकार से अनेक नहरें निकाल सकते हैं। ठीक है, और इस डैम से इस नदी के जल को, ठीक है, जहाँ पर पानी की समस्या है, ठीक है, तो वहाँ पेयजल की समस्या आप दूर कर सकते हैं, पेयजल, ठीक है, पेयजल की समस्या को दूर कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा आसपास के क्षेत्र में सिंचाई की व्यवस्था कर सकते हैं, ठीक है, इस डैम के थ्रू, नहरों नहरों के द्वारा, ठीक है। इसके अलावा जो भी डैम होते हैं उससे पर्यटन को बढ़ावा मिलता है, ठीक है, पर्यटन को बढ़ावा मिलता है। इसके अलावा दोस्तों जल विद्युत, ठीक है, विद्युत का उत्पादन किया जाता है तो जल विद्युत इससे प्रोड्यूस की जाती है, ठीक है। इसके अलावा मत्स्य पालन होता है, ठीक है, ठीक है, मत्स्य पालन होता है। इसके अलावा और क्या होता है दोस्तों इससे, ठीक है, पर्यटन हो गया, जल विद्युत हो गई, मत्स्य पालन हो गया, पेयजल की समस्या दूर हो गई, ठीक है, सिंचाई की समस्या हो गई, ठीक है। इसके अलावा परिवहन, वाटर, जल परिवहन वगैरह जो होता है, ठीक है, उसमें सुविधा मिलती है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं एक बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना से या फिर एक डैम से इतने सारे उद्देश्यों की पूर्ति होती है, ठीक है। इसी के चलते जो दोस्तों हमारे भारत के पहले प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, उन्होंने आधुनिक भारत का मंदिर की संज्ञा दी है इन बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को, ठीक है। तो उन्होंने ये इन जो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना होती हैं उन्हें उन्होंने क्या कहा है, आधुनिक भारत का मंदिर या फिर तीर्थ स्थान की संज्ञा दी है, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। तो ये होती हैं बहुउद्देशीय परियोजनाएं। अब एक पॉइंट आपको ये समझना है, मान लीजिए कोई नदी घाटी परियोजना है, ठीक है, नदी घाटी परियोजना, एक नदी घाटी परियोजना में दोस्तों जरूरी नहीं है कि सिर्फ एक नदी में एक डैम बनाया जाए, ठीक है। तो एक नदी घाटी परियोजना में अनेक डैम हो सकते हैं, ठीक है, अनेक डैम हो सकते हैं, डैम को बांध बोलते हैं, ठीक है। तो एक मान लीजिए नर्मदा नदी है, ठीक है, मान लीजिए नर्मदा नदी जो घाटी परियोजना है उसमें ऐसा नहीं है कि सिर्फ नर्मदा नदी में ही डैम बनेंगे, उसकी कुछ सहायक नदी हैं तो उसमें भी डैम हो सकते हैं, ठीक है, नर्मदा नदी में भी हो सकते हैं, इसके अलावा उसकी सहायक नदियों में भी हो सकते हैं। तो इस प्रकार से ये पूरी जो एक परियोजना होती है नदी घाटी परियोजना, तो उसी को हम बोलते हैं नदी घाटी परियोजना। मेरे बताने का तात्पर्य ये है कि एक नदी घाटी परियोजना में अनेक डैम या फिर बांध हो सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा मेन नदी के अलावा उसकी जो सहायक नदी है, ठीक है, तो उस पर यदि कोई डैम है तो वो भी उस नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत आ सकता है, ठीक है। अभी हम जैसे जैसे आगे पढ़ेंगे तो एक एक चीज़ आपको क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो ये था बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, ठीक है दोस्तों। अब चलते हैं जो आज का हमारा मध्य प्रदेश के अंतर्गत पहली नदी घाटी परियोजना है, नर्मदा नदी घाटी परियोजना, ठीक है, तो उसकी चर्चा करते हैं। तो दोस्तों नर्मदा नदी घाटी परियोजना, ठीक है, मेन इसकी जो नदी है नर्मदा नदी, ठीक है। यदि आपने नदियों के लेक्चर नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर आप, मैंने मध्य प्रदेश की सारी नदियों को डिटेल में कवर किया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो नर्मदा नदी घाटी परियोजना सबसे पहले किन किन राज्यों के मध्य है, ठीक है। तो पहला तो मध्य प्रदेश हो गया, ठीक है, दूसरा हो गया महाराष्ट्र, तीसरा हो गया गुजरात, ठीक है, चौथा हो गया राजस्थान। तो दोस्तों जो नर्मदा नदी घाटी परियोजना है ये चार राज्यों के मध्य है, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान, ठीक है, इनके मध्य है। अब दोस्तों जो ये चार राज्य हैं, इन चार राज्यों के मध्य, ठीक है, नर्मदा नदी के जल को लेकर के या फिर नर्मदा नदी का जो जल है इसके बंटवारे को लेकर के, ठीक है, बंटवारे को लेकर के, ठीक है, किसके जल के बंटवारे को लेकर के, जल के बंटवारे को लेकर के विवाद है, है ना। मैंने क्या बोला कि जो नर्मदा नदी घाटी परियोजना है, ठीक है, चार राज्यों के मध्य है, एक मध्य प्रदेश है, ठीक है, तीन राज्यों से बहती है, आपको पता है, मध्य प्रदेश से बहती है, महाराष्ट्र से बहती है और गुजरात से बहती है, और एक और राज्य है ऊपर राजस्थान से नहीं बहती है, परंतु विवाद चार राज्यों के मध्य है, ठीक है। अब क्यों है? इसके नदी के जल के बंटवारे को लेकर के, ठीक है। तो दोस्तों इसी बट इसी विवाद के चलते, ठीक है, 1969 में, ठीक है, नर्मदा जल विवाद प्राधिकरण, ठीक है, 1969 में नर्मदा जल विवाद प्राधिकरण का गठन किया गया। क्यों किया गया दोस्तों इसका गठन? मैंने अभी आपको बताया कि इन चार राज्यों के मध्य में नर्मदा नदी की जल जल के बंटवारे को लेकर के विवाद है, ठीक है। तो इसी विवाद के चलते 1969 में इस विवाद को सुलझाने के लिए, ठीक है, नर्मदा जल विवाद प्राधिकरण का गठन किया गया, ठीक है। गठन तो कर दिया गया दोस्तों। अब इसकी जो ओवरऑल रिपोर्ट आई, ठीक है, या फिर सर्वसम्मति से जो भी फैसला हुआ तो वो 1979 तक हुआ, ठीक है। तो 1979 में इसका फैसला आया सर्वसम्मति से, ठीक है। फैसला क्या आया है दोस्तों? फैसला ये आया दोस्तों कि इसका जो टोटल 28 मिलियन 28 मिलियन 28 मिलियन एकड़ फीट जो वाटर है इसका, ठीक है, नर्मदा का जो टोटल 28 मिलियन एकड़ फीट पानी है, ठीक है, वो चार राज्यों में किस प्रकार से बांटा जाएगा, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा किसको मिलेगा? एमपी को। एमपी को कितना मिलेगा दोस्तों? 18.25, ठीक है, 18.25 मिलियन एकड़ फीट। ये आप लिखते जाइए, समझ जाइए, ठीक है। दूसरा राज्य कौन सा है? महाराष्ट्र, ठीक है। महाराष्ट्र को कितना मिलेगा दोस्तों? तो महाराष्ट्र को मिलेगा 0.50 मिलियन एकड़ फीट, ठीक है। तीसरा राज्य कौन सा है? गुजरात। गुजरात, तो गुजरात को कितना मिलेगा? गुजरात को मिलेगा 9 मिलियन एकड़ फीट, ठीक है। इसके अलावा राजस्थान को कितना मिलेगा?
तो इसको मिलेगा 0.25 मिलियन एकड़ फीट, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों 1969 में जो नर्मदा जल विवाद प्राधिकरण बना, ठीक है, और उसका जो 1979 में फैसला आया, तो उसने नर्मदा के कुल 28 मिलियन एकड़ फीट पानी को चार राज्यों में इस प्रकार से डिवाइड किया कि भैया एमपी को 18.25 मिलियन एकड़ फीट मिलेगा, महाराष्ट्र को 0.2, 0.50 मिलेगा, गुजरात को 9 मिलियन एकड़ फीट मिलेगा और राजस्थान को 0.25 मिलियन एकड़ फीट मिलेगा। अब इस किस प्रकार से किया गया, देखिए एमपी में सबसे ज़्यादा बहती है नर्मदा नदी, आपको पता होगा, ठीक है, पूरा पूर्व से लेकर पश्चिम तक पूरा मध्य प्रदेश कवर करती है, तो सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश को मिला। दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा गुजरात में बहती है, तो सेकंड नंबर पर सबसे ज़्यादा इसको मिला, ठीक है। तीसरे नंबर पर महाराष्ट्र को मिलती है, मतलब सॉरी महाराष्ट्र में सबसे कम बहुत थोड़ी बहती है, तो तीसरे नंबर पर उसको मिला। और राजस्थान में तो बहती ही नहीं है, तो उसको चूंकि वहाँ पे पानी की दिक्कत है तो 0.25 उसको भी दे दिया गया। तो इस प्रकार से आप याद कर सकते हैं, सबसे ज़्यादा एमपी, फिर गुजरात, फिर महाराष्ट्र और फिर राजस्थान, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका डिवाइड कर दिया गया, ठीक है। और ये जो दोस्तों डिवाइड किया गया जल को, तो ये 45 वर्षों के लिए, 45 वर्षों के लिए इसको मान्य किया गया, ठीक है। 45 वर्षों के लिए मतलब ऐसा कहा गया कि 2024-25, ठीक है, 2024-25 में इस जो ये जल बंटवारा किया गया इसको पुनः निरीक्षित किया जाएगा, ठीक है, पुनः निरीक्षित किया जाएगा, ठीक है। तो ये जल बंटवारा जो है 45 वर्षों के लिए 2024-25 तक किया गया और 2024-25 के बाद इसे पुनः निरीक्षित किया जाएगा, ठीक है। एक बार मैं फिर से पूरा रिवाइज कर देता हूँ। देखिए मैंने आपको बताया जो नर्मदा नदी घाटी परियोजना की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो ये जो परियोजना है मुख्यतः चार राज्यों के मध्य है, ठीक है। तीन राज्य तो वो होगा जहाँ से नर्मदा नदी बहती है, ठीक है, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान। चौथा राज्य गुजरात, सॉरी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात। चौथा राज्य है राजस्थान। राजस्थान क्यों? क्योंकि चूंकि यहाँ पड़ोसी राज्य है और वहाँ पानी की भी दिक्कत होती है, ठीक है। अब इसके जल के बंटवारों को लेकर चार राज्यों में विवाद है, तो सीधा एग्जाम में क्वेश्चन ये भी पूछ लेता है कि नर्मदा नदी के जल के जल के बंटवारे को लेकर के किन चार राज्यों के मध्य विवाद है, ठीक है। तो ये चारों राज्य आपको याद रखना है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन सीधे आता है एग्जाम में। इसके अलावा इस विवाद के चलते दोस्तों 1969 में नर्मदा जल विवाद प्राधिकरण की स्थापना की गई, ये भी इंपॉर्टेंट है तो आपको याद रखना है, ठीक है। इसका फैसला आया 1979 में। फैसला क्या आया कि इसने जो नर्मदा का टोटल पानी था 28 मिलियन एकड़ फीट, इसको चार राज्यों में इस प्रकार से बांटा, ठीक है। वो मैंने डाटा आपको बता दिया, ठीक है। और ये जो एक प्रकार से समझौता था जल के बंटवारे को लेकर, वो 45 वर्षों के लिए मान्य किया गया 2024-25 तक, ठीक है। और 2024-25 के वजह से पुनः निरीक्षित किया जाएगा, <clears throat> ठीक है। तो इतनी बात हो गई। इस प्रकार से दोस्तों हमारी नर्मदा नदी घाटी परियोजना की नींव रखी गई, ठीक है। अब इसके अंतर्गत क्या किया गया नर्मदा नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत? इसके अंतर्गत दोस्तों 29 बड़े बांध, ठीक है, 135 मध्यम बांध, ठीक है, और लगभग 3000 छोटे बांध, ठीक है, 29 बड़े, 135 मध्यम और 3000 छोटे बांधों का निर्माण किया जाएगा, ठीक है, या फिर प्रस्तावित हैं ये, प्रस्तावित। अब देखिए इतनी बड़ी परियोजना है दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि नर्मदा नदी घाटी परियोजना कितनी विशाल और बड़ी परियोजना है, ठीक है। इसके अंतर्गत 29 बड़े बांध बनाए जाएंगे, 135 मध्यम बांध बनाए जाएंगे और 3000 छोटे बांध बनाए जाएंगे। और इससे क्या क्या किया जाएगा, सिंचाई की जाएगी अनेक क्षेत्रों में, ठीक है, पेयजल की समस्या को दूर किया जाएगा। इसके अलावा क्या किया जाएगा, विद्युत का उत्पादन किया जाएगा, ठीक है, और जो भी बाढ़ वगैरह आती है तो उसको नियंत्रण नियंत्रित किया जाएगा। तो ये बहुत बड़ी परियोजना है। अब इसमें से कुछ परियोजनाएं पूर्ण हो चुकी हैं, ठीक है, कुछ ऑलरेडी रनिंग है और कुछ प्रस्तावित हैं। <clears throat> ओवरऑल देखा जाए दोस्तों तो इसमें लगभग 1700 के करीब परियोजनाएं पूर्ण हो चुकी हैं, ठीक है। ओवरऑल यदि आप देखें तो कुछ प्रस्तावित हैं और किस कुछ का काम चल रहा है, ठीक है। तो ये भी डाटा आपको थोड़ा याद रखना है, एक आध एग्जाम में ये आ चुका है, ठीक है। तो ये मैंने पूरा नर्मदा नदी घाटी की जो एक प्रकार से नींव रखी गई वो पूरा मैं मैंने आपको समझा दिया है ना। <clears throat> अब चलते हैं दोस्तों इसके अंतर्गत जो मुख्य मुख्य परियोजना है उनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। इससे पहले हम थोड़ी बात कर लें कि हमारे भारत का सबसे बड़ा डैम कौन सा है, सबसे छोटा डैम कौन सा है, ठीक है। तो देखिए यदि हम बात करें दोस्तों कि हमारे भारत का सबसे ऊंचा डैम कौन सा है, तो टिहरी डैम जो है, ठीक है, हमारे भारत का सबसे ऊंचा डैम है, आपको पता होगा। एक मैं आपको आइडिया दे दूं, सबसे लंबा कौन सा है, हीराकुंड, है ना, सबसे लंबा हीराकुंड। और सबसे बड़े की यदि हम बात करें, ठीक है, तो जो नर्मदा नदी पर ही स्थित है सरदार सरोवर, ठीक है, गुजरात में, वो सबसे बड़ा बांध है, है ना, सरदार सरोवर, ठीक है। तो ये कुछ फैक्ट हैं, आप याद रख लीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की पहली नदी घाटी परियोजना। एक एक पॉइंट, एक लाइन आप नोट डाल के लिख लीजिएगा दोस्तों। एक नदी घाटी परियोजनाओं में अनेक बांध होते हैं, ठीक है। अब एक नदी घाटी परियोजना का मतलब ये नहीं कि उसमें एक ही बांध होगा, उसमें अनेक बांध होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया ये बहुत बड़ी परियोजना है, ठीक है। तो सबसे पहले जो हम परियोजना बात करेंगे वो है इंदिरा सागर परियोजना, ठीक है, इंदिरा सागर परियोजना, इसकी हम बात करेंगे, ठीक है। सबसे पहले ये कहाँ पर है तो वो हम देख लेते हैं ना। तो ये खंडवा जिला, ठीक है, खंडवा जिला पुनासा गांव, ठीक है, पुनासा में ये स्थित है, खंडवा जिले के अंतर्गत है। इसे पुनासा डैम भी बोला जाता है, है ना, पुनासा डैम, ठीक है। तो खंडवा जिले के अंतर्गत है, पुनासा में ये परियोजना है। और दोस्तों ये जो मध्य प्रदेश की, ठीक है, मध्य प्रदेश की नर्मदा के अंतर्गत सबसे बड़ी परियोजना है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश की नर्मदा नदी में सबसे बड़ी परियोजना है इंदिरा सागर परियोजना। ठीक है, वैसे हम बात करेंगे तो सरदार सरोवर सबसे बड़ी परियोजना है, परंतु वो गुजरात में है। ठीक है, तो मैंने क्या लिखा है, मध्य प्रदेश की नर्मदा के नदी के अंतर्गत सबसे बड़ी परियोजना है। ठीक है, यदि हम बात करें दोस्तों जो इंदिरा सागर डैम है या फिर परियोजना है, इसकी यदि हम हाइट की बात करें इस बांध की, तो छः सौ तिरपन मीटर, सॉरी छः सौ तिरपन मीटर इसकी लंबाई है। ठीक है, छः सौ तिरपन मीटर इसकी लंबाई है और बानवे मीटर इसकी ऊंचाई है। ठीक है दोस्तों, छः सौ तिरपन मीटर लंबा है ये इंदिरा गांधी इंदिरा सागर डैम। ठीक है, इसके अलावा बानवे मीटर चौड़ा है। इसके अलावा दोस्तों तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को इसकी नींव रखी गई थी, है ना, इंदिरा गांधी द्वारा, इंदिरा गांधी द्वारा। ठीक है, तो इन्हीं के नाम पर दोस्तों इंदिरा सागर डैम इसका नाम पड़ा है। ठीक है, चूंकि तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी से ये परियोजना का शिलान्यास शिलान्यास किया गया था या फिर इस परियोजना को स्टार्ट किया गया था। ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। इसके अलावा दोस्तों यदि हम इसकी विद्युत उत्पादन क्षमता देखें, ठीक है, तो इसकी विद्युत उत्पादन क्षमता जो है दोस्तों वो है हज़ार मेगावाट, हज़ार मेगावाट। ठीक है, हज़ार मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जाता है इंदिरा सागर परियोजना से। ठीक है, इसमें दोस्तों 125 मेगावाट की आठ यूनिट काम करती हैं। ठीक है, तो 125 25 मेगावाट की आठ यूनिट काम करती है। इस प्रकार से हज़ार मेगावाट का उत्पादन किया गया जाता है। इसके अलावा जो इंदिरा सागर परियोजना है, ठीक है, इससे किस किस जिले को लाभ मिलता है तो वो हम देख लेते हैं। ठीक है, तो खंडवा, खरगोन और बड़वानी, है ना, खंडवा, खरगोन और बड़वानी, ठीक है, इन जिलों को लाभ मिलता है इससे। ठीक है दोस्तों, तो इंदिरा जो इंदिरा सागर परियोजना है, खंडवा, खरगोन और जो बड़वानी जिले हैं इनको लाभ मिलता है और लगभग 27 लाख हेक्टेयर, ठीक है, 27 लाख हेक्टेयर भूमि सिंचित की जाती है। ठीक है, 27 लाख हेक्टेयर भूमि सिंचित की जाती है। इसके अलावा विद्युत उत्पादन 1000 मेगावाट है। इसके अलावा मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी परियोजना है, ये बात आपको याद रखना है। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों मैंने क्या बताया, इसका डेट उन्नीस सौ चौरासी को ही इसकी नींव रखी गई थी और 2004 में, है ना, 2004 में ये इसका काम टोटली स्टार्ट हो गया। 2004 में ये कंप्लीट हो गई।
ठीक है, और विद्युत उत्पादन वगैरह इसका स्टार्ट हो गया था 2004 से पूर्णतः काम इसका स्टार्ट हो गया था, ठीक है, 1984 से 2004 आप ऐसा याद रखिए, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एक पॉइंट इसका जो मैंने, ये भारत का सबसे बड़ा जल संग्रहण क्षेत्र, जल संग्रहण वाला जलाशय है। देखिए मैंने अभी आपको बताया जैसे कोई नदी है और इसमें कोई डैम बनाया जाता है तो पीछे एक जल संग्रहण क्षेत्र बनता है, ठीक है, जिसे इंग्लिश में बोला जाता है वाटर रिजर्वियर, ठीक है, जल संग्रहण क्षेत्र या फिर इंग्लिश में बोला जाता है वाटर रिजर्वियर, ठीक है। तो ये जो इंदिरा सागर परियोजना का जो ये जलाशय बनता है, ठीक है, इसे जलाशय भी बोला जाता है, झील भी बोला जाता है, कृत्रिम या फिर आर्टिफिशियल लेक बोला जाता है, ठीक है। तो इंदिरा सागर परियोजना के पीछे जो जल संग्रहण क्षेत्र है वो हमारे भारत में सबसे बड़ा क्षेत्र है, ठीक है। तो ऐसा लिख लीजिए आप, यह भारत का सर्वाधिक जल संग्रहण, जल संग्रहण वाला डैम है, ठीक है। आप समझ गए, जो डैम के पीछे ये जल संग्रहण क्षेत्र बनता है तो जो इंदिरा सागर परियोजना या फिर डैम है वो भारत का सर्वाधिक जल संग्रहण वाला डैम है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसे लेक भी बोला जाता है, आर्टिफिशियल लेक, ठीक है, या फिर कृत्रिम झील बोला जाता है, जलाशय भी बोला जाता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है, ये पॉइंट एक इंपॉर्टेंट है इसके अंतर्गत, ठीक है दोस्तों। तो इतनी ही बातें हैं इसके अंतर्गत। एक बार मैं रिवाइज कर देता हूँ। इंदिरा सागर परियोजना जो कि खंडवा पुनासा के अंतर्गत है, इसे पुनासा डैम के नाम से भी जाना जाता है। मध्य प्रदेश में नर्मदा की सबसे बड़ी परियोजना है। वैसे हम नर्मदा नदी की देखें तो सरदार सरोवर परियोजना सबसे बड़ी है, परंतु वो गुजरात में है, लेकिन मध्य प्रदेश की बात करें तो सबसे बड़ा बांध इंदिरा सागर ही है, ठीक है। इसके अलावा इसका शिलान्यास 23 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को इंदिरा गांधी द्वारा किया गया था, इन्हीं के नाम पर इसका नाम इंदिरा सागर परियोजना रखा गया है। इसके अलावा ये बनकर तैयार हुई 2004 से इसमें विद्युत उत्पादन वगैरह और कार्य करना टोटली स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। विद्युत उत्पादन की बात करें तो 1000 मेगावाट इसका विद्युत उत्पादन है, ठीक है। 125 मेगावाट की 8 यूनिट हैं टोटल, ठीक है। <clears throat> ये भी आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है, हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इससे खंडवा, खरगोन, बड़वानी जिले को लाभ मिलता है। लगभग 27 लाख हेक्टेयर भूमि को सिंचित किया जाता है। यह भारत की सर्वाधिक जल संग्रहण क्षेत्र वाली इकाई है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों पाँच सौ चौंसठ गाँव, ठीक है, खंडवा, खरगोन, बड़वानी के अलावा लगभग पाँच सौ चौंसठ गांव को भी इससे लाभ मिलता है, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे सरदार सरोवर की, है ना।
तो दूसरी दोस्तों परियोजना है सरदार सरोवर, सरदार सरोवर परियोजना। कहाँ पर है दोस्तों ये परियोजना? तो केवड़िया ग्राम, ठीक है, भड़ोच जिला, भड़ोच जिला गुजरात, ठीक है। तो सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी के अंतर्गत केवड़िया ग्राम, भड़ोच जिला और गुजरात के अंतर्गत ये बनाई गई है, ठीक है। नर्मदा नदी की सबसे बड़ी परियोजना है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों हमारे भारत की सबसे बड़ी परियोजना है एक प्रकार से। देखिए सबसे बड़े बांध की यदि हम बात करें तो सबसे बड़ा बांध है सरदार सरोवर बांध, ठीक है, हमारे भारत का। इसके अलावा विश्व का दूसरा सबसे बड़ा बांध है, ठीक है। और यदि हम बात करें, पहले मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, तो भारत का सबसे बड़ा गुरुत्वीय बांध, ठीक है, सबसे बड़ा दोस्तों, और विश्व का दूसरा है, है ना, विश्व में इसका सेकंड स्थान है। सबसे पहला दोस्तों कौन है? ग्रा, ग्रैंड कुली नाम का जो बांध है वो दुनिया का सबसे बड़ा बांध है, है ना, grand Coulee, grand Coulee dam है जो कि सबसे बड़ा है विश्व में, फर्स्ट नंबर पे है, ठीक है, अमेरिका में है ये बांध। और दूसरा है सरदार सरोवर, ठीक है। इसके अंतर्गत दोस्तों और हम बात करें तो सरदार सरोवर बांध की जो परिकल्पना की थी वो हमारे भारत जब आज़ाद हुआ था उससे भी पहले की गई थी, ठीक है। तो इसकी परिकल्पना 1946 में, ठीक है, किसके द्वारा की गई थी? सरदार पटेल के द्वारा, सरदार पटेल के द्वारा, ठीक है। 1946 में दोस्तों इसकी परिकल्पना की गई थी, ठीक है। और 1961 में जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इसको शिलान्यास किया गया या फिर इसकी शुरुआत की गई, ठीक है। 1946 में, ठीक है, हमारा देश जब आज़ाद भी नहीं हुआ था उससे भी पहले सरदार पटेल ने इसकी परिकल्पना की थी कि एक बांध बनाया जाना चाहिए नर्मदा नदी पर, ठीक है। उन्हीं के नाम पर इसका नाम सरदार सरोवर परियोजना पड़ा है। इसके अलावा 1961 में इसकी आधारशिला रखी गई थी, इसका काम स्टार्ट हुआ था, जवाहरलाल नेहरू ने रखा था। और इस डैम को, सरदार सरोवर डैम को, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू ने भारत का द्वितीय तीर्थ की संज्ञा दी थी, ठीक है, द्वितीय तीर्थ स्थल कहा था, द्वितीय तीर्थ स्थल कहा था। प्रथम तीर्थ स्थल की संज्ञा किसको दी गई है? तो भाखड़ा नांगल को, भाखड़ा नांगल को प्रथम तीर्थ स्थल की संज्ञा दी गई है, ठीक है। एक बार मैं पूरा रिवाइज कर देता हूँ। जो सरदार सरोवर बांध बनाया गया है वो गुजरात के अंतर्गत भड़ोच जिला है, उसमें एक ग्राम है केवड़िया, वहाँ पर बनाया गया है। इसके अलावा भारत का सबसे बड़ा गुरुत्वीय बांध है, इसके अलावा विश्व में इसका दूसरा नंबर आता है। और ग्रांड कुली जो डैम है अमेरिका के अंतर्गत, उसका विश्व में पहला स्थान आता है। देखिए कंफ्यूज नहीं होना, सबसे बड़े की बात है तो सरदार सरोवर, सबसे ऊंचा है तो टिहरी जो कि उत्तराखंड में है, सबसे लंबा तो हीराकुंड जो कि उड़ीसा में है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है आपको। इसके अलावा 1946 में सरदार सरोवर ने इसकी परिकल्पना की थी भैया कि ऐसा एक डैम बनना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा 1961 में जवाहरलाल नेहरू ने इस परियोजना को शुरुआत किया, ठीक है। और ये बनकर कब तैयार हुआ दोस्तों, तो ये बनकर तैयार हुआ था 2017 में नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया था, है ना, 17 सितंबर 2017 को, ठीक है, नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया, ठीक है, उद्घाटन किया। अब आप सोच रहे होंगे कि भैया इकसठ में इसका काम स्टार्ट हुआ और 2017 इतना टाइम लगभग संतावन वर्ष इसको लग गए बनने में, तो इतना टाइम कैसे लग गया, ठीक है। तो दोस्तों आपने सुना होगा नर्मदा बचाओ आंदोलन, नर्मदा बचाओ आंदोलन आपने सुना होगा, इससे जुड़ी हुई मुख्य जो इसकी लीडर थी, ठीक है, समाज सेविका, समाज समाज सेविका मेघा पाटकर जी, मेघा पाटकर जी। अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन भी आता है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन से संबंधित तो मेघा पाटकर, ठीक है, ये समाज सेवा सेविका थी, ठीक है। तो जो दोस्तों सरदार सरोवर डैम था वो इसी नर्मदा बचाओ आंदोलन की भेंट चढ़ गया और उसको बनने में इतना टाइम लग गया। कैसे लग गया? क्योंकि नर्मदा जो सरदार सरोवर डैम है दोस्तों, ठीक है, बहुत ही ऊंचा डैम है, ठीक है, लगभग इसकी जो ऊंचाई है, ठीक है, ऊंचाई की यदि मैं बात करूँ तो एक सौ अड़तीस दशमलव छः आठ मीटर इसकी हाइट है, ठीक है। और यदि मैं लंबाई की बात करूँ इसकी, है ना, तो 1210 मीटर इसकी लंबाई है। अब इसका दोस्तों जो इसकी ऊंचाई है इसको लेकर विवाद था, ठीक है, जो सरदार सरोवर परियोजना की ऊंचाई है या फिर हाइट है, इसी को लेकर के विवाद था। और ये जो जो भी नर्मदा बचाओ आंदोलन से जुड़े हुए थे, एक्चुअली नर्मदा बचाओ आंदोलन थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो ये बड़े बड़े डैम, ऊंचे ऊंचे डैम बनाए जा रहे हैं, इससे क्या होता है, जब एक बहुत बड़ा डैम बनाया जाता है तो उससे कई गाँव के गाँव, ठीक है, गाँव के गाँव लोगों को अपनी ज़मीन छोड़ करके, अपने घर बार छोड़ करके विस्थापित होना पड़ता है, जाना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि एक डैम बनाने में बहुत बड़ा क्षेत्र लगता है, ठीक है, और उससे बहुत बड़ा एक क्षेत्र डूब में आता है, मतलब जल के डूब में आ जाता है, ठीक है। तो उसी समस्या, इन्हीं समस्या के चलते नर्मदा बचाओ आंदोलन चला गया और ये जो बड़े-बड़े डैम थे इनकी ऊंचाई कम की जाए, इसके संदर्भ में ये आंदोलन चल रहे थे, ठीक है। तो यही कारण है कि इस डैम को बनने में लगभग संतावन वर्ष का समय लगा, ठीक है। और दोस्तों इसकी ये जो मामला था, ठीक है, नर्मदा बचाओ आंदोलन के अंतर्गत जितने भी समाज सेवी थे, ठीक है, मेघा पाटकर वगैरह, इन्होंने इसका विरोध किया, इसको ऊंचाई को लेकर के, ठीक है। उन्नीस सौ पंचानवे में 1995 में मामला कहाँ गया? सुप्रीम कोर्ट में गया, ठीक है, इसकी हाइट वगैरह को लेकर और ये तमाम जितने भी विवाद थे, एक एक आध लेक्चर मैं नर्मदा बचाओ आंदोलन में अलग से कवर करूंगा, ठीक है। तो उन्नीस सौ पंचानवे में मामला सुप्रीम कोर्ट में गया, ये मामला चलता रहा और इसका काम अटक गया बीच में, ठीक है। इस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय भी बाद में आया तो वो डैम के पक्ष में आया और इसकी हाइट वही रही, ठीक है। इसकी हाइट को लेकर के विवाद चल रहा था, ठीक है। इस प्रकार से सत्रह सितंबर दो हज़ार सत्रह इतना टाइम लगभग संतावन वर्ष का इसमें लग गया, ठीक है। तो ये बात कुछ पॉइंट है आपको याद रखना है, इसकी हाइट याद रखनी है, नर्मदा बचाओ आंदोलन रखना है। इसके अलावा मैं नर्मदा बचाओ आंदोलन के अंतर्गत एक अलग से सेपरेट लेक्चर बना दूंगा, ठीक है। इसके संबंध में मेघा पाटकर का नाम आपको याद रखना है। <clears throat> तो ये हो गई दोस्तों इसका शिलान्यास कब हुआ, बनकर के कब तैयार हुआ, ठीक है। इसकी लंबाई और हाइट वगैरह भी मैंने बता दी है ना। इसके अलावा दोस्तों जो इससे लाभान्वित राज्य हैं वो कौन कौन से हैं, तो एमपी, ठीक है, चारों राज्य हैं एमपी में है, ठीक है, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान, ये चारों राज्यों की संयुक्त परियोजना है, ठीक है। और इसकी यदि हम विद्युत क्षमता की बात करें, विद्युत क्षमता, तो इससे दोस्तों लगभग 1250 मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। 1250 मेगावाट, सॉरी 1250 नहीं 1450, गलत लिख दिया मैंने, 1450 मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जाता है। इसमें दोस्तों 200 मेगावाट की 6 यूनिट हैं, ठीक है। इसके अलावा 50 मेगावाट की 5 यूनिट हैं, ठीक है। इस प्रकार से 1450 मेगावाट का उत्पादन किया जाता है। अब इसमें दोस्तों यदि हम बात करें, ठीक है, तो एमपी को सत्तावन परसेंट विद्युत मिलेगी इसकी, ठीक है। महाराष्ट्र को सत्ताईस परसेंट मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा गुजरात को सोलह परसेंट मिलेगी, ठीक है। तो ये जितनी भी विद्युत का उत्पादन किया जाएगा 1450 का, उसमें से एमपी को सत्तावन परसेंट विद्युत मिलेगी, महाराष्ट्र को सत्ताईस परसेंट और गुजरात को सोलह परसेंट। इसके अलावा जो राजस्थान बच गया, ठीक है, इसको विद्युत नहीं मिलेगी, इसको सिर्फ सिंचाई के लिए जल मिलेगा, ठीक है। तो इसको सिंचाई के लिए जल प्राप्त होगा, इस परियोजना से विद्युत नहीं मिलेगी। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि राजस्थान को कितनी मेगावाट बिजली मिलती है, कितना परसेंट मिलता है, तो सिर्फ तीन राज्यों को ही इसका लाभ मिलता है, ठीक है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये सारे लगभग फैक्ट मैंने यहाँ पे आपको बता दिए। इसके अलावा आपको पता होगा जो सरदार सरोवर बांध है, इसके पास ही साधु वेट नामक स्थान पर, कहाँ पर, साधु वेट नामक स्थान पर है ना, साधु वेट, साधु वेट नामक स्थान पर हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल जो हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा को स्थापित किया गया है ना। इनकी जो स्टैचू है एक सौ बयासी मीटर ऊंचा है और जो दुनिया का सबसे ऊंचा स्टैचू है, है ना, पाँच सौ संतानवे फीट, पाँच सौ संतानवे फीट, ठीक है। तो ये भी एक फैक्ट बता बता दिया मैंने कि जो इसी सरदार सरोवर बांध के पास में साधुवेट नामक स्थान पर, ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल का एक स्टैचू बनाया गया है जो कि एक सौ बयासी मीटर ऊंचा है, जो कि दुनिया का सबसे ऊंचा स्टैचू है और जो पाँच सौ संतानवे फीट, ये आपको याद रखना है, दोनों एग्जाम में पूछ लिया जाता है, फीट में भी और आ, मीटर में भी। इसके अलावा दोस्तों जो ये मूर्ति बनाई गई थी, जिन्होंने डिज़ाइन बनाया था, उनका नाम था रामजी तुषार, रामजी तुषार, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा इसका उद्घाटन दोस्तों नरेंद्र मोदी जी ने 31 अक्टूबर 2018 को किया था। एक बार मैं कंफर्म कर लूँ डेट, हम्म इकतीस अक्टूबर 2018, ठीक है। तो ये कुछ फैक्ट मैंने इससे रिलेटेड थे तो बता दिए, यहीं पर कवर कर दिए, ठीक है। अच्छा, साथ में चीज़ें पढ़ते जाओ तो इजी हो जाती हैं, याद भी रहती हैं, ठीक है। साधु वेट नामक स्थान पर इसका सबसे ऊंचा स्टैच्यू बनाया गया है सरदार पटेल जी का, एक सौ बयासी मीटर ऊंचा है, ठीक है। इसके अलावा रामजी तुषार ने इसका पूरा स्ट्रक्चर बनाया था इस मूर्ति का, और इकतीस अक्टूबर 2018 को नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया। तो एक बार मैं रिवाइज कर देता हूं दोस्तों, नर्मदा नदी घाटी के अंतर्गत जो दूसरी परियोजना हमने पढ़ी, सरदार सरोवर परियोजना, ठीक है। इसका निर्माण कहाँ किया गया है? केवड़िया ग्राम, गुजरात, भड़ोच के अंतर्गत, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा गुरुत्वीय बांध है, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा गुरुत्वीय बांध है। ऐसा कहा जाता है दोस्तों कि इसमें इतना ज़्यादा कंक्रीट कंक्रीट यूज़ किया गया है। कंक्रीट मतलब आप समझते होंगे, ठीक है, सीमेंट का, गिट्टी का, ठीक है, रेत का मिक्सचर होता है जो कंक्रीट, इतना ज़्यादा यूज़ किया गया कि चंद्रमा तक जो मून है, हमारा सैटेलाइट है, उपग्रह है, ठीक है, वहाँ तक आप सीढ़ियाँ बना सकते हैं। तो इतना विशाल ये बांध बनाया गया है, ठीक है, इसलिए ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा बांध है। पहला कौन सा है? ग्रैंड कुली बांध, जो कि अमेरिका में है। इसके अलावा दोस्तों इस बांध की परिकल्पना, ठीक है, सोच लिया था सरदार पटेल जी ने कि ऐसा बांध बनना चाहिए। उन्नीस सौ इकसठ में नेहरू जी ने इसकी आधारशिला रखी और 2017 में अभी रिसेंट में ही नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया। तो ये डेट भी आपको याद रखना, 17 सितंबर 2017, लगभग संतावन वर्ष का समय लग गया, ठीक है। क्यों लग गया मैंने आपको बता ही दिया कि नर्मदा बचाओ आंदोलन के अंतर्गत ये उसकी भेंट चढ़ गया था, ठीक है। ये चार राज्यों की संयुक्त परियोजना है, तीन राज्यों को बिजली मिलती है, एक को सिर्फ सिंचाई के लिए जल मिलता है, ठीक है। 1450 मेगावाट इसकी विद्युत क्षमता है। लंबाई, हाइट, ये भी आपको याद रखना है, एक सौ अड़तीस दशमलव छः आठ, ठीक है दोस्तों। तो इतने सारे फैक्ट मैंने यहाँ पे बता दिए आपको, इससे बाहर कोई भी फैक्ट <clears throat> नहीं जाएगा, है ना। चलते हैं आगे। इसी के अंतर्गत दोस्तों तीसरी परियोजना हम देखेंगे, बरगी परियोजना, ठीक है, या फिर इसे रानी अवंतीबाई लोधी परियोजना भी बोला जाता है। सबसे मेन जो परियोजना है ये दो ही थी, इंदिरा सागर और सरदार सरोवर, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट परियोजना है दोस्तों, जितनी भी मैंने फैक्ट बताए तो आप अच्छे से इसको याद कर लीजिए, एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यदि कोई भी डाउट आपको होता है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में जुड़ सकते हैं, है ना। तो दोस्तों रानी अवंतीबाई लोधी सागर परियोजना है, तीसरी परियोजना है रानी अवंती बाई लोधी परियोजना, ठीक है। तो ये कहाँ पे इसको बरगी परियोजना भी बोला जाता है, बरगी बांध या फिर बरगी परियोजना भी बोला जाता है, ठीक है। तो इसका दोस्तों निर्माण जो किया गया है वो जबलपुर से 43 किलोमीटर दूर, ठीक है, जबलपुर से 43 किलोमीटर दूर एक गांव है बिजौरा ग्राम, बिजौरा ग्राम में इस बांध का या फिर परियोजना का निर्माण किया गया है। अब दोस्तों अलग-अलग बुक में अलग-अलग मिलता है, किसी बुक में लिखा है जबलपुर सॉरी नर्मदा नदी पर है, किसी पे लिखा गया बरगी नदी पर है, ठीक है। तो ये ना नर्मदा नदी पर है ना बरगी नदी पर है, ठीक। यहाँ से नर्मदा नदी आती है और यहाँ से आती है बरगी नदी, ठीक है। तो इसके संगम पर ही डैम बनाया गया है, ठीक है, बरगी डैम, ठीक है। ये नर्मदा नदी है और ये बरगी नदी है, ठीक है। तो इनके संगम पर ही बरगी इस डैम को बनाया गया है, ठीक है। तो आपको याद रखना है दोनों के संगम पर यह डैम बना गया है, रानी अवंतीबाई लोधी सागर परियोजना, ठीक है। तो यहाँ जबलपुर से बिजौरा ग्राम में, ठीक है, कहाँ पर, कौन सी नदी पर, बरगी व नर्मदा के संगम पर, ठीक है। तो ये आपको पॉइंट याद रखना है ना, ये बरगी नदी पर है और ना नर्मदा नदी पर है, ठीक है। नर्मदा नदी की एक सहायक नदी है बरगी नदी, तो यही जहाँ पे आकर के मिलती है तो वहीं पर इस डैम का निर्माण किया गया। तो ये एक पॉइंट आपका डाउट क्लियर हो गया, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यदि हम इसकी बात करें तो ये सबसे लंबा डैम है, है ना, सॉरी सबसे लंबा नहीं है ये, इसकी लंबाई जो है 825 मीटर है। सबसे लंबे की बात करें तो तवा डैम है, वो अभी हम बात करेंगे, है ना। 825 इसकी लंबाई है, 825 मीटर ये डैम लंबा है, है ना। इसके अलावा इसकी स्थापना दोस्तों की गई थी 1974 में, ठीक है, 1974 में इसकी स्थापना की गई, ठीक है। 1984 में ये बन करके तैयार हुआ, ठीक है, और 1990 से बिजली का उत्पादन स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ आपको याद रखना है। 1974 में इसकी आधारशिला रखी गई, मतलब इसकी स्थापना की गई, काम स्टार्ट हुआ। उन्नीस सौ चौरासी में बन करके तैयार हुआ और 1990 में 90 से इसका बिजली उत्पादन स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो बहुत जल्दी ये कंप्लीट हो गई, ठीक है। तो ऐसा एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि नर्मदा नदी की पहली नदी घाटी परियोजना, ठीक है, नर्मदा, ऐसा क्वेश्चन बनता है, नर्मदा नदी पर निर्मित प्रथम परियोजना, ठीक है। प्रथम परियोजना कौन सी है? तो यही बरगी परियोजना या फिर रानी अवंतीबाई लोधी परियोजना, ठीक है। अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है, नर्मदा नदी पर निर्मित प्रथम परियोजना, ठीक है। देखिए अभी जो हमने इंदिरा सागर परियोजना पढ़ी उनमें बहुत ज़्यादा टाइम लग गया था, ठीक है। देखिए हमने अभी जो इंदिरा सागर पढ़ी थी, ठीक है, वो चौरासी में स्थापित हुई थी, 2004 में लगभग कंप्लीट हुई, ठीक है। इसके अलावा जो हमने सरदार सरोवर पढ़ी वो 1961 में उसकी आधारशिला रखी गई और लगभग 2017 में कंप्लीट हुई, ठीक है। इसकी आधारशिला रखी गई 1974 में और 1990 में बन करके तैयार हुई, ठीक है। तो इसीलिए नर्मदा नदी पर निर्मित प्रथम परियोजना है, ठीक है। निर्मित मतलब कंप्लीट हो गई है ना, आधारशिला रखने की बात नहीं कर रहा हूँ, कंप्लीट बन करके हो गई। तो बरगी परियोजना नर्मदा नदी पर निर्मित प्रथम परियोजना है, ये भी एक अच्छा पॉइंट है एग्जाम की दृष्टि से, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करते हैं इसका विद्युत उत्पादन। विद्युत उत्पादन, तो विद्युत उत्पादन की बात करूं तो 90 मेगावाट का विद्युत उत्पादन होता है। इसके अलावा 10 मेगावाट का अलग से होता है नहर के माध्यम से, है ना, ठीक है। इसमें जो नहरें हैं उसके माध्यम से अलग से 10 मेगावाट का होता है, तो ठीक है। तो ऑप्शन कई बुक में आपको 100 मिलता है, कई में 90 मिलता है, है ना। तो कंफ्यूज नहीं होना है, एग्जाम में कभी दोनों ऑप्शन नहीं आएंगे, एक ऑप्शन आएगा, ठीक है, 90 आएगा या या फिर 100 आएगा, ठीक है। तो आपको ऑप्शन के हिसाब से टिक करना है, ठीक है। तो मेन जो विद्युत उत्पादन है वो 90 मेगावाट है और नहरों के हिसाब के माध्यम से 10 मेगावाट और होता है, तो टोटल 100 मेगावाट आप बोल सकते हैं <clears throat> वर्तमान में, ठीक है। तो ये होगी दोस्तों विद्युत उत्पादन की बात, है ना। इसके अलावा और कुछ पॉइंट देख लेते हैं हम, इसमें सिंचाई वगैरह कितनी होती है, ठीक है। तो इससे दोस्तों जो सिंचाई होती है वो होती है 2.2 लाख हेक्टेयर, ठीक है दोस्तों। तो इससे जबलपुर व नरसिंहपुर कौन कौन से जिले सिंचित होते हैं? जबलपुर, नरसिंहपुर, ठीक है, और आसपास के कुछ जिले हैं मंडला, सिवनी, मंडला और सिवनी, ठीक है। तो ये जबलपुर के जो आसपास के ज़िले हैं इसकी लगभग 2.2 लाख हेक्टेयर भूमि को सिंचित किया जाता है इस परियोजना के माध्यम से, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि इससे इन जिलों को सिंचित किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों जो ये परियोजना है बरगी परियोजना, इसके इस, इसके बनने के बाद मत्स्य पालन और पर्यटन को भी काफ़ी बढ़ावा मिला है। ठीक है, एक पॉइंट ये भी है कि इसमें मत्स्य पालन वगैरह भी किया जाता है, तो मत्स्य पालन को और पर्यटन को बढ़ावा मिला है। ठीक है, तो इतने पॉइंट है दोस्तों इसके अंतर्गत। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ और कोई पॉइंट छूटा है कि नहीं। सारे पॉइंट यहाँ पे मैंने कवर कर दिए हैं। ठीक है, एक बार मैं रिवाइज कर देता हूँ। रानी अवंतीबाई लोधी परियोजना या फिर बरगी डैम भी कहा जाता है। तो इसका दोस्तों जो निर्माण किया गया है जबलपुर जिले के अंतर्गत, जबलपुर से लगभग तैंतालीस किलोमीटर दूर एक ग्राम है बिजौरा ग्राम, जबलपुर के अंतर्गत ही आता है। ठीक है, तो बरगी और नर्मदा नदी के संगम पर इसका निर्माण किया गया है। इसके अलावा इसकी जो स्थापना हुई थी, ठीक है, इसकी जो नींव रखी गई थी उन्नीस सौ चौहत्तर में रखी गई थी, उन्नीस सौ चौरासी में ये कंप्लीट, सॉरी उन्नीस सौ चौरासी नहीं है, उन्नीस सौ अट्ठासी होगा, उन्नीस सौ अट्ठासी है ये, है ना, उन्नीस सौ अट्ठासी। ठीक है दोस्तों, तो उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी नींव रखी, उन्नीस सौ अट्ठासी में कंप्लीट हुआ और उन्नीस सौ नब्बे में विद्युत निर्माण, विद्युत उत्पादन स्टार्ट हुआ। ठीक है, इसके अलावा नर्मदा नदी पर निर्मित प्रथम परियोजना है। ठीक है, बहुत जल्दी हो गई थी निर्मित। इसके अलावा विद्युत उत्पादन नब्बे मेगावाट प्लस दस मेगावाट ऐसा याद रखिए। ठीक है, नब्बे प्लस दस ऐसे याद रखिए आप। इसके अलावा दो दशमलव दो लाख हेक्टेयर भूमि सिंचित की जाती है जबलपुर और उसके आसपास जिलों में, जबलपुर, नरसिंहपुर, मंडला, सिवनी में। ठीक है, और इस परियोजना से मत्स्य पालन, पर्यटन और बढ़ावा मिला हुआ है। ठीक है, अब दोस्तों एक और परियोजना है इसी के संबंध में। ठीक है, इसका नाम है बरगी अपवर्तन परियोजना। देखिए ये कौन सी नदी है? बरगी। ये कौन सी है? नर्मदा। यहाँ पर बनाया गया है बरगी डैम, जो अभी हमने पढ़ा है ना, बरगी डैम या फिर रानी अवंतीबाई लोधी परियोजना। ठीक है, ये बरगी डैम है। अब दोस्तों इस डैम के पहले स्टार्टिंग से ही यहाँ से, ठीक है, बरगी नदी से नहरें निकाली गई हैं। ठीक है, जिसे बोला जाता है बरगी अपवर्तन परियोजना। बरगी अपवर्तन परियोजना। तो यदि कभी ऐसा एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि बरगी अपवर्तन परियोजना किस नदी पर है, तो बरगी नदी पर है। ठीक है, देखिए मैंने क्या बताया, जो रानी अवंतीबाई लोधी परियोजना है वो नर्मदा नदी और बरगी नदी के संगम पर है। ठीक है, परंतु जो बरगी अपवर्तन परियोजना है वो बरगी नदी पर है। कैसे है कि इस डैम के पहले ही बरगी नदी से कुछ नहरें निकाली गई हैं और इसके जो बरगी नदी है इसके पानी को मोड़ा गया है। ठीक है, तो इसे बोला जाता है बरगी अपवर्तन परियोजना। ठीक है, इसके अंतर्गत दोस्तों जबलपुर, कटनी, रीवा, ठीक है, कुछ जिलों और सतना, ठीक है, तो इस इन जिलों में सिंचाई की जाती है इस परियोजना के माध्यम से। कौन सी परियोजना? बरगी अपवर्तन परियोजना। ठीक है, इसके अंतर्गत दो दशमलव चार पाँच लाख हेक्टेयर, दो दशमलव चार पाँच लाख हेक्टेयर जमीन को सिंचित किया जाता है और इन चार जिलों को लाभ मिलता है। इसके अलावा लगभग चौदह सौ पचास गांवों को भी लाभ मिलता है। ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है दोस्तों बरगी परियोजना में और बरगी अपवर्तन परियोजना में। एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूँ, जो रानी अवंतीबाई लोधी परियोजना है वो बरगी नदी और नर्मदा नदी के संगम पर है। इसके अलावा जो बरगी अपवर्तन परियोजना है वो इस डैम के पहले ही बरगी नदी से पानी को नहरों के माध्यम से मोड़कर, ठीक है, बरगी नदी के दाईं ओर नहरों के माध्यम से पानी को मोड़कर इस परियोजना का निर्माण किया गया है। इसके अंतर्गत जबलपुर, कटनी, रीवा, सतना को सिंचाई के लिए जल उपलब्ध कराया जाता है। ठीक है, दो दशमलव चार पाँच लाख हेक्टेयर भूमि सिंचित की जाती है और चौदह सौ पचास गाँव इससे लाभ प्राप्त करते हैं। तो दोस्तों आज हमने कौन-कौन सी तीन मुख्य परियोजना नर्मदा घाट नदी घाटी के अंतर्गत हमने चर्चा की, कौन-कौन सी? इंदिरा सागर, ठीक है, सरदार सरोवर और बरगी परियोजना। ये जो बड़ी बड़ी तीन परियोजना थी हमने बात कर ली। इसके अलावा भी और भी परियोजना है, ठीक है, जैसे महेश्वर परियोजना, ओंकारेश्वर परियोजना, तवा परियोजना और कुछ छोटी छोटी परियोजना है। तो कल हम ये जो नर्मदा घाटी का लेक्चर है उसको कंप्लीट करेंगे। ठीक है, वीडियो ज़्यादा, लेक्चर ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है, इसलिए हम इसको दो टुकड़ों में करेंगे और नर्मदा नदी घाटी ही का ही सेकेंड जो पार्ट है वो हम <clears throat> नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। यदि कोई भी आपको डाउट होता है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में जुड़ सकते हैं, ठीक है, और अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। यदि आपको आज का लेक्चर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें।